मैं गौरव निरंजन target with alok institute से भूगोल का अध्यापक आपका, और जूनियर असिस्टेंट की जो तैयारी हमारी टीम के द्वारा कराई जा रही है उसमें हम आपको भूगोल पढ़ाएंगे और भूगोल से कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं उनकी तैयारी आपको कराएंगे। इस वीडियो में हम आपको क्वेश्चन के माध्यम से पूरा टॉपिक अभी कवर कराएंगे, क्वेश्चन और उन क्वेश्चनों का हम डिस्क्रिप्शन देंगे आपको किस किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। एक क्वेश्चन से आप एक क्वेश्चन से आप दो तीन क्वेश्चन आराम, आराम से तैयार कर सकते हैं। हमारे यहाँ बैच प्रारंभ हो रहा है और जो लोग भी इस बैच में एडमिशन लेने के इच्छुक हैं, eight one one two three seven eight five seven eight five double seven इस नंबर पर आपको entry E N T R Y entry J A लिखकर भेज देना है। हमारी जो काउंसलर्स हैं, जो हमारी टीम है, वो आपको मैसेज करेंगी और कॉल करेंगी और आपको एडमिशन की जो प्रक्रिया है उस एडमिशन की प्रक्रिया से आपको अवगत करा देंगे, ठीक ना। एक बार मैं दोबारा से नंबर रिपीट कर रहा हूँ, eight one one two three seven eight five double seven, ठीक ना। चलिए बिना किसी देरी के हम अपना जो सेशन है उस सेशन को स्टार्ट करते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन, सोच समझ के आंसर दीजिएगा। भारत की ग्लोब पर स्थिति क्या है? पूछ रहा है भारत की ग्लोब पर स्थिति क्या है, तो ग्लोब पर पूछ रहा है कि ग्लोब पर आखिर भारत देश है कहाँ। आइए हम आपको समझाते हैं। ये हमारी पृथ्वी होती है और इस पृथ्वी पर एक काल्पनिक रेखा है। इस रेखा का नाम विषुवत रेखा है, विषुवत रेखा। इसी को हम भूमध्य रेखा के नाम से भी जानते हैं। विषुवत रेखा या कौन सी रेखा, भूमध्य रेखा के नाम से जानते हैं। और इसका मान जो है वो जीरो डिग्री अक्षांश है। इसका मान कितना है, तो इसका मान जीरो डिग्री अक्षांश है। इस रेखा के ऊपर वाला जो भाग है उसको हम उत्तरी गोलार्ध कहते हैं, उत्तरी गोलार्ध। और नीचे वाला भाग जो है इसको हम दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध, ठीक ना। इस उत्तरी गोलार्ध में एक रेखा पाई जाती है और जो रेखा यहां पर है इस रेखा का नाम कर्क रेखा। इस रेखा का नाम क्या है, तो ये जो रेखा है ये कर्क रेखा है। और हम बखूबी जानते हैं कि भारत के बीचों बीच से कर्क रेखा गुजरती है, तो भारत हमारा यहां पर हो गया। चलिए, अगर आपसे कोई पूछे कि उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में से भारत कहां पर पाया जाएगा, तो आपका ऑप्शन होगा उत्तरी गोलार्ध। अगर बंदा आपसे पूछता है कि उत्तरी गोलार्ध में होगा, स्पष्ट कीजिएगा, तो आप बताइएगा कि चूंकि भारत के बीचों बीच से कर्क रेखा गुजरती है और यह कर्क रेखा जो है वो कहां पाई जाती है, कर्क रेखा उत्तरी गोलार्ध में होती है। कर्क रेखा कहां पर है, तो कर्क रेखा उत्तरी गोलार्ध में है, ठीक ना। <coughs> तो उत्तर और दक्षिण के में देखा जाए तो हम उत्तरी गोलार्ध में हैं। इसी प्रकार दूसरा मानचित्र, दूसरा एक डायग्राम लेते हैं हम।
इस डायग्राम में देखिएगा, दोबारा से हम एक पृथ्वी का निर्माण करते हैं। बीचों बीच से एक रेखा गुजरती है, इस रेखा का मान ज़ीरो डिग्री देशांतर है। रेखा का मान कितना है? ज़ीरो डिग्री देशांतर। आगे वाला पूर्वी गोलार्ध होता है, ई से प्रदर्शित करते हैं, और पीछे वाला भाग पश्चिमी गोलार्ध होता है, डब्ल्यू से प्रदर्शित करते हैं। अब अगर हम उत्तर और दक्षिण में देख लिए तो हम उत्तर में हैं। अगर अब पूरब और पश्चिम की बात होती है तो पूर्व और पश्चिम में से हम कहाँ पर हैं? तो ये जो ज़ीरो डिग्री देशांतर है, यह जिस देश से होकर गुजरती है उस देश का नाम है लंदन। लंदन कई सारे देशों से गुजरती है, लंदन से, फ्रांस से, स्पेन से, ठीक ना? तो कई सारे देशों से होकर गुजरती है। कहा जाता है कि जो देश लंदन के आगे है, यानी पूर्वी गोलार्ध में है, उनका समय लंदन के समय से आगे होता है, और जो देश लंदन के पीछे यानी पश्चिमी गोलार्ध में है, उनका समय लंदन के समय से पीछे होता है। जो आगे है यानी पूर्वी गोलार्ध में है, उनका समय लंदन के समय से आगे है, और जो पश्चिमी गोलार्ध में है उनका समय लंदन के समय से पीछे है। तो आपने सुना होगा, पढ़ा भी होगा कि भारत का समय लंदन के समय से साढ़े पांच घंटे आगे है। कितना घंटे आगे है? साढ़े पांच। अगर ये बात बोली जा रही है कि भारत का समय लंदन के समय से साढ़े पांच घंटे आगे है, तो निश्चित रूप से हो गया कि हम किस गोलार्ध में पाए जाएंगे? हम पूर्वी गोलार्ध में होंगे, क्योंकि पूर्वी गोलार्ध में जो भी देश है उनका समय लंदन के सापेक्ष आगे होता है। तो उत्तर और दक्षिण में हमने देखा था तो हम उत्तरी गोलार्ध में थे, और पूरब और पश्चिम में देखें तो हम किस गोलार्ध में हैं? तो हम पूर्वी गोलार्ध में हैं। तो हमारा ऑप्शन क्या बनेगा कि भारत की ग्लोब पर स्थिति क्या है? अक्षांश रेखाओं के आधार पर उत्तर में है और देशांतर रेखा के आधार पर पूरब में है। अर्थात भारत गोला जो ग्लोब है उस ग्लोब पर भारत की स्थिति क्या हो जाती है? उत्तर पूर्व हो जाती है। क्या हो जाती है? उत्तर पूर्व। तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा कि भारत की ग्लोब पर स्थिति उत्तर पूर्व है। बोलिए, क्लियर है बात? चलिए <coughs> क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं। देखिएगा, अभी बताए थे कि भारत से कर्क रेखा गुजरती, उसी कर्क रेखा से संबंधित ये दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कर्क रेखा किस राज्य की राजधानी कर्क रेखा पर स्थित है? पहले हम ये जान लेते हैं कि कर्क रेखा भारत में कहां से होकर गुजरती है। पहले इस बात को नोटिस करते हैं कि कर्क रेखा आखिर भारत में गुजरती कहां से है। तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, और इन आठ राज्यों को याद रखने की एक ट्रिक है इलाहाबाद की सबसे फेमस ट्रिक, मित्र पर गमछा झार। मित्र पर गमछा, मित्र पर गमछा झार। ये हुआ है आठ राज्य हैं जिनसे होकर कर्क रेखा गुजरती है, और अभी अभी आपको बताए हैं कि कर्क रेखा का मान जो होता है वो साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ होता है, अर्थात कर्क रेखा उत्तरी गोलार्ध में है। यह बात हमें इस साइंस से देखकर पता चल गई। यहाँ पे मी का अर्थ मिजोरम है, त्रा का अर्थ त्रिपुरा है, पा का अर्थ पश्चिम बंगाल है, रा का अर्थ राजस्थान है, गा का अर्थ गुजरात है, मा का अर्थ मध्य प्रदेश है, छा का अर्थ छत्तीसगढ़ है और झार का अर्थ झारखंड है।
अब क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है कि किस राज्य की राजधानी कर्क रेखा पर स्थित है। तो देखिएगा उत्तर प्रदेश इसमें ऑप्शन में, तो उत्तर प्रदेश से तो कर्क रेखा गुजरती ही नहीं है, उत्तर प्रदेश से कर्क रेखा नहीं गुजरती है, ठीक ना। चलिए मध्य प्रदेश से गुजरती है, पश्चिम बंगाल, झारखंड, इन तीन राज्यों से गुजर रही है। तो किस राज्य की राजधानी कर्क रेखा पर स्थित है? तो इसका सही आंसर है झारखंड। झारखंड की राजधानी रांची बिल्कुल कर्क रेखा पर स्थित है। या ऐसा भी पूछ सकता है किस राज्य की राजधानी से के ऊपर से कर्क रेखा गुजरती है, या किस राज्य की राजधानी के समीप से कर्क रेखा गुजरती है। तो राज्य पूछे तो, तो झारखंड और शहर का नाम पूछे तो रांची, ठीक ना। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा झारखंड, और झारखंड की राजधानी <coughs> तो झारखंड की राजधानी हो जाएगी रांची। बोलिए क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर दो के बाद क्वेश्चन नंबर तीन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न राज्यों में स्थल आबद्ध राज्य कौन सा है? तो स्थल आबद्ध का अर्थ क्या होता है? स्थल आबद्ध, तो स्थल आबद्ध का यहां पर इंग्लिश लिखते हैं हम, इंग्लिश में इसको लैंडलॉक कहा जाता है। इंग्लिश में क्या कहा जाता है? तो इंग्लिश में इसको लैंडलॉक कहा जाता है। स्थल आबद्ध का मतलब ऐसे राज्य चारों ओर से धरातल से घिरे हों, ऐसे राज्य जो चारों ओर से धरातल से घिरे हों उनको हम स्थल आबद्ध कहते हैं। अब भारतीय राज्यों की बात हो रही है तो एक गुजरात ऑप्शन, एक पश्चिम बंगाल, एक उड़ीसा, एक मध्य प्रदेश। चलिए हम डायग्राम के माध्यम से आपको सिखा देते हैं। यहां पर जो राज्य है इसका नाम गुजरात है। ऑप्शन के आधार पर जो जो ऑप्शन में राज्य दिए गए हैं उनको हम मेंशन कर लेते हैं मानचित्र में। पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल यहां पर है, पश्चिम बंगाल। उसके बाद उड़ीसा, तो उड़ीसा यहां पर है। ये बताइएगा पश्चिम बंगाल और उड़ीसा यहां पे समुद्र के किनारे हैं, और गुजरात भी यहां पर खंबात और कच्छ की खाड़ी अर्थात अरब सागर का क्षेत्र है। तो यह तीनों राज्य तो समुद्र के किनारे हैं, और समुद्र के किनारे हैं तो निश्चित की सी बात है ये चारों ओर से धरातल से नहीं घिरे होंगे। तो इनमें से ऑप्शन से ही पता चल गया वह राज्य कौन सा है जो चारों ओर से धरातल से घिरा हुआ है, अर्थात स्थल आबद्ध राज्य का उदाहरण है। तो इन चारों में स्थल आबद्ध राज्य का उदाहरण मध्य प्रदेश है। कौन सा है? मध्य प्रदेश। स्थल आबद्ध राज्य ऐसे राज्यों को कहा जाता है जो चारों ओर से धरातल से घिरे हों, चारों ओर से धरातल से घिरे हों, उन्हें स्थल आबद्ध राज्य कहा जाता है, ठीक ना। <coughs> चलिए क्वेश्चन नंबर तीन के बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार। देखिएगा प्रत्येक देश की एक मानक रेखा होती है और इसी मानक रेखा के आधार पर हम किसी भी देश के समय की गणना करते हैं। भारत की जो मानक रेखा है वो साढ़े बयासी डिग्री, भारत की जो मानक रेखा है वो कितनी है? तो भारत की मानक रेखा साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट है। ईस्ट इस बात का इंडिकेट है कि हम पूर्वी गोलार्ध में हैं। पूरब और पश्चिम में से अगर ईस्ट किसी रेखा में लिखा है तो समझ लीजिएगा पूरब में है। तो भारत की मानक रेखा साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट है, जो इलाहाबाद के समीप नैनी मिर्जापुर के क्षेत्र से होकर गुजरती है। अब क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है, भारत की मानक रेखा साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? ये नहीं पूछ रहा गुजरती है, पूछ रहा नहीं गुजरती है। तो जो मानक रेखा है साढ़े बयासी डिग्री, ये भारत के पाँच राज्यों से होकर गुजरती है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, इन पाँच राज्यों से होकर ये रेखा गुजरती है। अब इसमें पूछा जा रहा है किससे नहीं गुजरती। देखिएगा, यूपी तो मिल गया, उड़ीसा भी मिल गया, आंध्र प्रदेश भी मिल गया, तो किस राज्य से नहीं गुजरती है? तमिलनाडु से नहीं गुजरती है। तो गुजरती कौन कौन से राज्यों से है? इन पाँच राज्यों से होकर गुजरती है। आप मेंशन कर लीजिए अपने नोट में, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। या तो ऐसा पूछ लेता है कि किस राज्य से होकर गुजरती है भारत की मानक रेखा, या ये पूछ लेता है कि किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है। और कई बार ऐसा ही पूछ लेता है, पाँच मान चार मान दे देगा, 80 डिग्री, साढ़े बयासी डिग्री, तिरपन डिग्री, बयासी डिग्री, इस प्रकार से दे देगा और पूछेगा निम्नलिखित में से भारत की मानक रेखा का मान कितना है, तो साढ़े बयासी डिग्री। और हो सकता है कि ऑप्शन में वो साढ़े बयासी भी दे दे, साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट भी दे दे, हो सकता है ऑप्शन में वो साढ़े बयासी डिग्री वेस्ट भी दे दे। तो इसका सही आंसर साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट, सही आंसर साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट होगा। <coughs> चलिए क्वेश्चन नंबर चार के बाद देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पांच। कह रहा है चीन से निम्न राज्यों, निम्न में से कौन सा राज्य सीमा नहीं बनाता है। देखिएगा, चीन से सीमा बनाने वाले राज्यों को देख लेते हैं हम पहले। एक हमने छोटा सा आपकी जानकारी के लिए एक भारत का मानचित्र बना लिया, ठीक है ना। अब ये वाला भाग, ये वाला भाग कट गया यहां से, ये जम्मू कश्मीर है तो ये लद्दाख है, तो लद्दाख बनाता है। यहां पर एक राज्य है जिसका नाम है एचपी, हिमाचल प्रदेश बनाता है। यहां पर उत्तराखंड भी इससे सीमा बना देता है, ठीक ना। उसके बाद यहां पर एक राज्य है सिक्किम, सिक्किम सीमा बनाता है, और यहां पर अरुणाचल प्रदेश। तो यहां पर मैं लिख दे रहा हूं, यहां पर जो राज्य है इस राज्य का नाम सिक्किम है, और यहां पर जो राज्य है इस राज्य का नाम अरुणाचल प्रदेश है। कुल मिला के यहाँ पर लद्दाख, पहले लद्दाख नहीं हुआ करता था तो मैं जम्मू कश्मीर पढ़ाता था, क्योंकि जम्मू कश्मीर सीमा बनाता था। अब जम्मू कश्मीर की जगह लद्दाख आ गया, केंद्र शासित राज्य लद्दाख यहाँ पर है और जम्मू कश्मीर यहाँ पर है, कश्मीर। तो चीन से कौन सा राज्य सीमा नहीं बनाता? तो चीन से सीमा बनाने वाले राज्य अरुणाचल प्रदेश एक, सिक्किम दो, उत्तराखंड तीन, हिमाचल प्रदेश चार और लद्दाख पाँच। अब देखिएगा, हिमाचल प्रदेश बनाता है, अरुणाचल प्रदेश बनाता है, सिक्किम बनाता है, उत्तर प्रदेश नहीं बनाता है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। चीन के साथ उत्तर प्रदेश किसी भी प्रकार की सीमा नहीं बनाता है। उत्तर प्रदेश केवल एक देश के साथ सीमा बनाता है और उत्तर प्रदेश जिस देश के साथ अपनी सीमा बनाता है यानी संलग्न करता है, उस देश का नाम क्या है? तो उस देश का नाम नेपाल है। क्या नाम है? तो उस देश का नाम क्या है? उस देश का नाम नेपाल है। बोलिए, इतनी बात क्लियर है? चलिए, तो क्वेश्चन नंबर पांच, क्वेश्चन नंबर पांच के बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर छह पर। देखिएगा, <coughs> ऐसे क्वेश्चन पूछता है जूनियर असिस्टेंट परीक्षा में, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछता है, निम्नलिखित में से कौन सा भिन्न है या कौन सा पृथक है? आप खोजते रहिए है क्या। तो कराईकल एक शहर का नाम है, यनम एक शहर का नाम है, माहे भी एक शहर का नाम है और लेह भी एक शहर का नाम है। अंतर इतना है कि ये तीनों के तीन, ये तीनों के तीन पुदुचेरी के राज्य, पुदुचेरी के शहर हैं या जिले हैं, और ये जो लेह है वो लद्दाख में है। तो इन चारों में डिफरेंट कौन? इन चारों में डिफरेंट लद्दाख या लेह, क्योंकि लेह जम्मू का लद्दाख में है, जबकि ये तीन जो हैं वो पुदुचेरी के जिले हैं। पुदुचेरी के अंतर्गत चार जिले आते हैं, एक का नाम कराईकल, दूसरे का नाम यनम, तीसरे का नाम माहे और चौथे का नाम पांडिचेरी, चौथे का नाम पांडिचेरी। ये चारों को मिला के पुदुचेरी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पुदुचेरी। तो इन चारों में डिफरेंट कौन? तो इन चारों में ले डिफरेंट है, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर छह के बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर सात पर। देखिएगा, कह रहा है कि भारतीय मानसून सबसे पहले किस तट पर टकराता है, ठीक है ना। हम डायग्राम बनाएंगे, हम डायग्राम बनाएंगे। यहां पर गुजरात है, <coughs> कौन सा राज्य? गुजरात। और गुजरात से लेकर गोवा तक का जो क्षेत्र होता है, गुजरात से गोवा, इस वाले क्षेत्र को हम कोंकण तट कहते हैं। और गोवा से कर्नाटक तक का जो क्षेत्र होता है, कर्नाटक, गुजरात से कहां तक, सॉरी गोवा से कर्नाटक तक का क्षेत्र, इसको हम कन्नड़ तट कहते हैं, कन्नड़। और कर्नाटक से केरल और केरल के बाद तमिलनाडु तक का जो क्षेत्र होता है, तमिलनाडु, इस वाले क्षेत्र को हम मालाबार तट कहते हैं। क्या कहते हैं? मालाबार, केरल।
कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु। आप जानते हैं बात, नहीं जानते तो मैं समझा देता हूँ कि भारतीय मानसून सबसे पहले केरल राज्य में प्रवेश करता है। सबसे पहले किस राज्य में प्रवेश करता है? एक जून को भारतीय मानसून के द्वारा सबसे पहले केरल में वर्षा होती है। केरल में वर्षा होती है तो केरल में यहाँ पर कुछ पर्वत हैं, यहाँ से मानसून टकराता है और यहाँ पर लंबे समय तक अधिक मात्रा में वर्षा करता है। तो बताइएगा किस तट से टकराया? मालाबार तट से टकराया। किस तट से टकराया? मालाबार तट से टकराया। तो भारतीय मानसून सबसे पहले जिस तट से टकराता है उस तट का नाम क्या है? तो उस तट का नाम मालाबार तट है। कौन सा तट? मालाबार तट। कहां पर है? केरल और तमिलनाडु और कर्नाटका की, कर्नाटक में फैला हुआ है, ठीक ना। बोलिए, क्लियर है बात? तो याद रखिएगा कहां से टकराता है सबसे पहले भारतीय मानसून? मालाबार तट से टकराता है। क्वेश्चन नंबर सात के बाद आइएगा क्वेश्चन नंबर आठ पर। कह रहा है भारत एवं किस देश के बीच में मन्नार की खाड़ी है? मन्नार की खाड़ी। तो हम भारत बना देते हैं। खाड़ी पानी का एक ऐसा भाग जो तीन ओर से, जिसमें तीन ओर जल होता है और एक और स्थल पाया जाता है, उसको हम खाड़ी कहते हैं। यहां पर नारियल के आकार का एक देश है, इसका नाम श्रीलंका है। तो भारत और श्रीलंका के बीच में यहां पर एक जल का भाग पाया जाता है और इसी जल के भाग को मन्नार की खाड़ी कहते हैं। यहीं पर है एक कौन सी खाड़ी? मन्नार की खाड़ी। तो मन्नार की खाड़ी जो है वो भारत और भारत के नीचे जो राज्य है इस राज्य का नाम है श्रीलंका। तो मन्नार की खाड़ी जो है वो भारत और श्रीलंका के मध्य में, कहां पर है? भारत और श्रीलंका के मध्य में है मन्नार की खाड़ी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा श्रीलंका। भारत में किस देश के बीच में मन्नार की खाड़ी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा श्रीलंका। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ के बाद क्वेश्चन नंबर नौ, भारत की बृहद हिमालय पर सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? भारत की बृहद हिमालय पर सबसे ऊंची चोटी पूछा जा रहा है, ना कि भारत की सबसे ऊंची चोटी। देखिएगा यहां पर कंफ्यूजन होता है। अगर आपसे भारत की सबसे ऊंची चोटी पूछा जाएगा तो आप लगाएंगे माउंट केटू, और माउंट केटू का एक नाम होता है गॉडविन ऑस्टन। अब यहां पर भारत की नहीं पूछा जा रहा है, या ऐसा कह लीजिएगा माउंट केटू भारत की तो सबसे ऊंची चोटी है, ये तो सही है कि माउंट केटू भारत की सबसे ऊंची चोटी है, लेकिन माउंट केटू जो है, माउंट केटू वो भारत की सबसे ऊंची चोटी है, लेकिन यह है ट्रांस हिमालय पर है। किस हिमालय पर है? ट्रांस हिमालय। ये ट्रांस हिमालय पर नहीं पूछ रहा, कह रहा भारत की सबसे ऊंची चोटी कहां पर? बृहद हिमालय पर। कहां पर? बृहद हिमालय। तो ये रहा आपका बृहद हिमालय, ऐसा चाप के आकार का फैला हुआ है। ये बृहद हिमालय चाप के आकार का फैला हुआ, यह बृहद हिमालय चाप के आकार का फैला हुआ। यहां पर कई सारी चोटियां हैं और यहां पर एक चोटी है माउंट एवरेस्ट।
और हम जानते हैं कि माउंट एवरेस्ट जो चोटी है वो जिस देश में है उस देश का नाम क्या है? तो उस देश का नाम नेपाल है। <coughs> देश का नाम नेपाल है। और इस माउंट एवरेस्ट के आगे यहाँ पर एक चोटी है जिसका नाम है कंचन, कंचनजंघा। क्या नाम इसका? तो इसका नाम है कंचनजंघा। और कंचनजंघा जो चोटी है वो दो देशों की बाउंड्री पर है, भारत देश और भारत देश के साथ साथ नेपाल। तो भारत और नेपाल की ये सीमा पर है। कहां पर है? भारत और नेपाल की सीमा पर है। चोटी का नाम क्या है? तो चोटी का नाम है कंचनजंगा। तो बृहद हिमालय की जो सबसे ऊंची चोटी है वो माउंट एवरेस्ट है, लेकिन माउंट एवरेस्ट नेपाल में है। पूछ रहा है कि भारत की बृहद हिमालय पर सबसे ऊंची चोटी। हम आपसे कह रहे हैं कि बृहद हिमालय की जो सबसे ऊंची चोटी वो माउंट एवरेस्ट है, लेकिन माउंट एवरेस्ट है नेपाल में। बृहद हिमालय की जो दूसरी सबसे ऊंची चोटी है वो कंचनजंगा है। और कंचनजंगा कहां पर है? भारत और नेपाल की सीमा पर है। इसका अधिकांश क्षेत्रफल भारत में है, इसलिए हम इसको भारत की चोटी कहते हैं। तो भारत की बृहद हिमालय पर जो सबसे ऊंची चोटी है उस सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? तो उस सबसे ऊंची चोटी का नाम कंचनजंगा है। सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? तो सबसे ऊंची चोटी का नाम कंचनजंगा है। इस बात को आपको याद रखना है। भारत की सबसे ऊंची पूछी जाएगा तो बेशक आप माउंट केटू लगाइएगा, लेकिन भारत की सबसे ऊंची चोटी बृहद हिमालय में पूछा जाए तो आप कंचनजंगा लगाएंगे, या इसी को ऐसे ही पूछ लिया जाएगा कि भारत की बृहद हिमालय पर सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तब भी आप क्या लगाएंगे? आप कंचनजंगा लगाएंगे, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 पर आइएगा। कह रहा भारत का पहला लोह इस्पात कारखाना कहां लगाया गया? देखिएगा, जो कारखाने होते हैं वो कारखाने ऐसे क्षेत्रों में लगाए जाते हैं जहां पर आसानी से या तो हमें कच्चा माल मिल जाए, या हमें किसकी उपलब्धता हो जाए, या हमें ईंधन की उपलब्धता हो जाए, और हमें पर्याप्त मात्रा में क्या मिल जाए, श्रम। वहां पर हम भारी उद्योगों को लगाते हैं। भारी उद्योग जहां पर हमें कच्चा माल मिल जाए, प्राथमिकता हम कच्चे माल को देंगे। उसके बाद ईंधन को प्राथमिकता दी जाती है और तीसरे नंबर पर श्रम। तो जो भारत का पहला लोह इस्पात कारखाना है यह जमशेदपुर में लगाया गया, टाटा कंपनी के द्वारा, टाटा के द्वारा जमशेदपुर। और जमशेदपुर कहां पर है? तो जमशेदपुर झारखंड में है। और झारखंड के बारे में हम आपको बता देना चाहते हैं कि झारखंड में पर्याप्त मात्रा में खनिज मिलता है और खनिज मिलने के कारण झारखंड को भारत का खनिज हृदय कहा जाता है। झारखंड को भारत का खनिज हृदय कहा जाता है। न केवल यहां पर पर्याप्त मात्रा में खनिज मिलता है, खनिज लोहा, साथ ही साथ पर्याप्त मात्रा में यहाँ पर कोयला की भी प्राप्ति होती है। किसकी प्राप्ति होती है? पर्याप्त मात्रा में कोयला की भी प्राप्ति होती है। और कोयला क्या है? कोयला क्या है? ईंधन। तो झारखंड के क्षेत्र में यानी जमशेदपुर जहाँ पर है, वहाँ पर कच्चा माल और ईंधन की उपलब्धता होने के कारण ही भारत का पहला वहाँ पर लोह इस्पात उद्योग का विकास कर दिया गया। टाटा कंपनी के द्वारा किया गया था। कहाँ पर? तो जमशेदपुर में। कहाँ पर? जमशेदपुर लोह इस्पात संयंत्र नाम दिया गया टाटा के द्वारा, ठीक ना, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 के बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पर। चलिए क्वेश्चन नंबर 11, गारो पहाड़ी का संबंध किस राज्य से है? देखिएगा गारो जो पहाड़ी है, इस पहाड़ी पर का, या एक पहाड़ी है जिसका नाम है गारो, एक पहाड़ी है जिसका नाम है खासी और एक पहाड़ी है जिसका नाम है जयंतियां। तो गारो, खासी और जयंतियां ये तीनों के तीन पहाड़ी मेघालय राज्य में है। कहां पर है? मेघालय। इसका नाम गारो, इसका नाम खासी या खासी और इसका नाम जयंतियां। तो गारो, खासो और जयंतियां जो पहाड़ियां हैं वो जिस राज्य में है उस राज्य का नाम क्या है? तो उस राज्य का नाम मेघालय है। राज्य का नाम क्या है? तो यहां पर जो राज्य है इस राज्य का नाम मेघालय है, आपको याद रखना है। पूछे गए क्वेश्चन है आपके, प्रत्येक क्वेश्चन जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं किसी ना किसी परीक्षा में ये पूछा गया है और यही ट्रेंड रहता है, यही ट्रेंड रहता है। जूनियर असिस्टेंट हो चाहे यूपी ट्रिपल एस सी का एग्जाम हो, वही क्वेश्चनों को ज्यादा पूछता है जिसकी बारंबारता सर्वाधिक होती है, किसी ना किसी एग्जाम में पूछा गया होता है, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 देख लीजिएगा। <coughs> घाटियों से संबंधित क्वेश्चन आते हैं। एक क्वेश्चन मैंने घाटी से संबंधित डाला है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शांत घाटी भारत के किस राज्य में है? शांत घाटी भारत के किस राज्य में है? तो शांत घाटी जो है ये भारत के जिस राज्य में है उस राज्य का नाम केरल है। उस राज्य का नाम केरल है। केरल में अभी अभी बताए थे आपको कि जब मानसून आता है तो यहाँ पर कुछ पर्वत हैं केरल में। यह पर्वत क्या करते हैं? मानसून को रोकते हैं और मानसून यहाँ पर अधिक मात्रा में वर्षा करता है। जब केरल में मानसून अधिक मात्रा में वर्षा करता है तो वहां पर जो पर्वतों के क्षेत्र का नीचा भाग होता है उसको हम घाटी कहते हैं। अधिक वर्षा होने के कारण वहां पर अधिक मात्रा में वनस्पति का विकास हो जाता है और ये इतनी घनी वनस्पति होती है कि ना तो इसमें मानव प्रवेश करना चाहता है ना ही जानवर, जिस कारण से हमेशा शांति बनी रहती है, इसलिए इसको नाम दे दिया जाता है शांत घाटी। तो आपसे पूछा जाएगा शांत घाटी भारत के किस राज्य में पाई जाती है? तो शांत घाटी भारत के जिस राज्य में पाई जाती है उस राज्य का नाम है केरल। उस राज्य का नाम क्या है? तो उस राज्य का नाम केरल है, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 के बाद आइए क्वेश्चन नंबर 13 पर।
देखिएगा, भारत का अवशिष्ट पर्वत किसे कहा जाता है? अवशिष्ट का अर्थ क्या है? तो अवशिष्ट का मतलब होता है शेष या बचा हुआ। देखिएगा, जो वस्तु जितनी प्राचीन होगी वह उतनी शेष मात्रा में मिलेगी। प्राचीन पर्वत की बात हो रही है, अवशिष्ट पर्वत यानी प्राचीन। तो भारत का जो सबसे प्राचीन या अवशिष्ट पर्वत है उसका नाम अरावली है। तो इसका आंसर तो अरावली है। अवशिष्ट पर्वत क्यों कहा जाता है हम ये समझ रहे हैं। प्री कैम्ब्रियन युग में जब पृथ्वी की उत्पत्ति हुई तब अरावली पर्वत का निर्माण हुआ और अरावली पर्वत की ऊंचाई इतनी थी। ये अरावली पर्वत है। जैसे जैसे समय बीतता गया, बारिश हुई, तूफान आए, आंधियां चली, वैसे वैसे इस पर्वत पर जो मिट्टी थी, जो चट्टानें थी, उनका धीरे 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 कटाव होता गया। कटाव को हम अपरदन कहते हैं। धीरे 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 चट्टानों का कटाव होता गया और आज ये जो पर्वत है ये आज बिल्कुल निम्न अवस्था में पहुंच चुका है। यहाँ तक कि इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर, उसकी ऊंचाई मात्र कितनी है? उसकी ऊंचाई मात्र 1722 मीटर है। कितनी है? मात्र 1722 मीटर। तो जो पर्वत जितना अधिक प्राचीन होगा वह अपने जीवन काल की उतनी कम अवस्था में होगा, या उतनी सॉरी जो पर्वत जितना प्राचीन होगा वह अपने जीवन काल की अंतिम अवस्था में पाया जाएगा, यानी उसका इस दुनिया से अंत थोड़े समय के बाद निश्चित है। थोड़े समय के बाद और अपरदन होगा धीरे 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 धीरे, और कुछ समय के बाद धरातल में मिल जाएगा पर्वत, जहां पर वहां पर पठार या मैदान का निर्माण हो जाएगा। तो अगर आपसे पूछा जाए अवशिष्ट पर्वत, तो दिमाग लगाइएगा, अवशिष्ट का मतलब शेष होता है या बचा हुआ, और भारत का अवशिष्ट या सबसे प्राचीन पर्वत जो है वो कौन सा है? वो अरावली है। ऐसी अगर विश्व के संदर्भ में बात कर देता है कि विश्व का सबसे प्राचीन या अवशिष्ट पर्वत का नाम बताएं, तो विश्व का सबसे प्राचीन या अवशिष्ट पर्वत का नाम जो है वो अपलेशियन है। यूएसए में पाया जाता है अपलेशियन। तो एक आसी अपलेशियन और आसी अरावली, ये दोनों पर्वत जो हैं वो विश्व के सर्वाधिक प्राचीन पर्वतों में से एक है। विश्व के सर्वाधिक प्राचीन पर्वतों में से एक है। आपको ये बात याद रखनी है, क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह के बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पर। देखिएगा, कह रहा है जाड़े के समय में <coughs> तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों में वर्षा किस कारण से होती है? देखिएगा, ये भारत देश है और यहां पर केरल है और यहां पर ये तमिलनाडु है। केरल है और क्या है? तमिलनाडु। जब यहां पर कुछ पर्वत है, जब मानसून आता है तो इसको हम आता हुआ मानसून कहते हैं, और ये आता हुआ मानसून दक्षिण पश्चिम दिशा से आता है।
इसलिए इसको हम दक्षिण पश्चिम मानसून भी कहते हैं। क्या नाम दिया जाता है? दक्षिण पश्चिम मानसून। तो ये मानसून आ रहा है तो ये केरल के पर्वत इस मानसून को रोकते हैं और रोकने के बाद यहाँ पर पर्याप्त मात्रा में, केरल में पर्याप्त मात्रा में क्या होती है? केरल में पर्याप्त मात्रा में वर्षा होती है। ये मानसून आ रहा है इसलिए इसको हम आता हुआ मानसून कहते हैं। क्या नाम दिया जाता है? आता हुआ मानसून। ए और आता हुआ मानसून जो है वो ग्रीष्म ऋतु में आता है और शीत ऋतु में भारत से मानसून लौटने लगता है। जब शीत ऋतु में भारत से मानसून लौटता है तो बंगाल की खाड़ी से पर्याप्त मात्रा में आर्द्रता ग्रहण करता है और तमिलनाडु के क्षेत्र में वर्षा कर देता है। ये मानसून भारत से लौट रहा है इसलिए इसको लौटता हुआ मानसून कहते हैं और यह उत्तर पूरब दिशा से जाता है इसलिए इसे को उत्तर पूर्वी मानसून के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? उत्तर पूर्वी मानसून। तो उत्तर पूर्वी मानसून हो गया लौटता हुआ मानसून, और ये लौटता हुआ मानसून केरल और तमिलनाडु की सीमा पर जो पर्वत है उन पर्वतों से टकराता है और पर्याप्त मात्रा में वर्षा करता है। और पर्याप्त मात्रा में क्या करता है? वर्षा। कह रहे जाड़े के समय यानी शीत ऋतु में तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों में वर्षा किस कारण से होती है? दक्षिण पश्चिम मानसून से गलत, ये तो आता हुआ मानसून है। शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात से गलत। उत्तर पूर्वी मानसून, हाँ उत्तर पूर्वी मानसून के द्वारा होती है, तो इसका सही आंसर ये हो जाएगा। उत्तर पूर्वी मानसून यानी लौटते हुए मानसून के द्वारा तमिलनाडु के क्षेत्र में शीत ऋतु में वर्षा होती है। और शीत ऋतु में तमिलनाडु में वर्षा होने के कारण ही तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में शीत ऋतु में भयानक रूप से बाढ़ आ जाती है। भयानक रूप से क्या आ जाती है? बाढ़ आ जाती है, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लीजिएगा। कह रहे विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति किस महासागर में है? देखिएगा महासागर पूछा जा रहा है आपसे, महासागर। पहली बात तो हम प्रवाल भित्ति को जानेंगे तो प्रवाल एक समुद्री जीव होता है। प्रवाल क्या है? प्रवाल एक समुद्री जीव है और भित्ति का अर्थ है दीवार। एक समुद्री जीव जो एक कवच के अंदर पाया जाता है और जब ये मर जाता है तो दूसरा कवच इससे आगे संलग्न हो जाता है। इस प्रकार कई सारे प्रवालों ने मिलकर एक दीवार नुमा संरचना बना दी। उस दीवार नुमा संरचना को ही प्रवाल भित्ति कहा गया। प्रवाल एक समुद्री जीव है और इस समुद्री जीव जब मर जाता है तो दीवार नुमा इसने इस संरचना का निर्माण कर दिया। उसी दीवार नुमा संरचना को एक नाम दे दिया गया और नाम दे दिया गया प्रवाल भित्ति। क्या नाम दे दिया गया? प्रवाल भित्ति। विश्व की जो सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है उसका नाम ग्रेट बैरियर रीफ है। विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति का नाम ग्रेट बैरियर रीफ।
विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति का नाम क्या है? तो विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति का नाम ग्रेट बैरियर रीफ है, ठीक ना। एक क्वेश्चन हो गया, सबसे बड़ी पूछा था हमने, सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति बता दी ग्रेट बैरियर रीफ। महासागर की बात कर रहे हैं तो यह प्रशांत महासागर में पाई जाती है, और प्रशांत महासागर में कई सारे सागर हैं, तो सागर अगर पूछता तो आप इसका आंसर बताते कोरल सागर। ग्रेट बैरियर रीफ प्रशांत महासागर में और प्रशांत महासागर के कोरल सागर में। अब पूछ लेगा आपसे किस देश के समीप पाई जाती है या किस देश में पाई जाती है, तो जिस देश में पाई जाती है उस देश का नाम है ऑस्ट्रेलिया। जिस देश में पाई जाती है उस देश का नाम क्या है? तो उस देश का नाम है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है, ठीक ना। चलिए, विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति ग्रेट बैरियर रीफ क्या है? ग्रेट बैरियर रीफ है, प्रशांत महासागर के कोरल सागर में पाई जाती है, ऑस्ट्रेलिया के समीप। कहां पाई जाती है? ऑस्ट्रेलिया के समीप पाई जाती है। <coughs> चलिए, पंद्रह के बाद क्वेश्चन नंबर सोलह देखिएगा। कह रहा है विश्व की सबसे दक्षिणतम राजधानी किस देश की है? देखिएगा, आपसे राजधानी नहीं पूछ रहा है, आपसे देश पूछा जा रहा है। मान लीजिएगा ये हमारा मानचित्र है विश्व का भूगोल, यहां पर उत्तर अमेरिका है, नॉर्थ अमेरिका, यहां पर साउथ अमेरिका है, ये पूरा यूरोप, और यूरोप के बाद यहां पर ये कौन सा है? ये एशिया है, ये यूरोप, ये एशिया, और यहां पर अफ्रीका है, यहां पर ऑस्ट्रेलिया है, और ऑस्ट्रेलिया के नीचे यहां पर एक देश है न्यूजीलैंड, और न्यूजीलैंड की राजधानी यहां पर वेलिंगटन, विश्व की सबसे दक्षिणतम राजधानी, ठीक ना। यहां पर अगर ऐसा बनाए तो यहां ऊपर की ओर है वेलिंगटन। तो विश्व की सबसे दक्षिणतम राजधानी पूछा जा रहा है, तो विश्व की सबसे दक्षिणतम राजधानी अगर पूछता तो विश्व की सबसे दक्षिणतम राजधानी का नाम क्या है? तो विश्व की अगर सबसे दक्षिणतम राजधानी पूछता तो विश्व की सबसे दक्षिणतम राजधानी का नाम वेलिंगटन है। कौन सी है? वेलिंगटन। और ये जिस देश, जिस देश की राजधानी है वो देश का नाम क्या है? उस देश का नाम न्यूजीलैंड। तो पूछ रहा है विश्व की सबसे दक्षिणतम राजधानी किस देश की है? न्यूजीलैंड देश की है। राजधानी का नाम क्या है? वेलिंगटन। राजधानी का नाम क्या है? वेलिंगटन। बोलिए, इतनी बात क्लियर है? अगर इतनी बात क्लियर है तो आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह के बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह, सुएज नहर विश्व की सबसे लंबी नहर, ठीक है ना, सुएज नहर। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सुएज नहर को किस सागर या महासागर से जोड़ती है? सो, अच्छा, सुएज नहर लाल सागर को किस महासागर या सागर से जोड़ती है? देखिएगा, मैं डायग्राम बनाता हूं, ये क्वेश्चन पूछेगा, क्वेश्चन है आपसे। हमारे पास यहां पर एक महाद्वीप है, इस महाद्वीप का नाम अफ्रीका महाद्वीप है, और अफ्रीका महाद्वीप के बाद यहां से स्टार्ट हो जाता है एशिया।
और यहाँ पर कौन सा है? तो यहाँ पर है अफ्रीका। यहाँ पे अफ्रीका और अफ्रीका के बाद एशिया। यहाँ पर एक सागर है और इस सागर का नाम है भूमध्य सागर। कौन सा सागर? भूमध्य। और भूमध्य सागर की साइड एक और सागर है और यहाँ पर जो सागर है उस सागर का नाम है लाल सागर। क्या नाम है? लाल सागर। अब देखिएगा, यहाँ पर ही एक नहर का निर्माण किया गया है और जो नहर है यहाँ पर, इस नहर का नाम क्या है? तो इस नहर का नाम है सुएज नहर। क्या नाम है इसका? सुएज नहर। तो सुएज नहर अगर देखा जाए तो यहाँ लाल सागर है तो ऊपर कौन सा सागर है? भूमध्य। यदि आपको लाल सागर से सुएज नहर के माध्यम से आगे जाना है तो आगे जब सुएज नहर के आगे आगे बढ़ेंगे तो आपको कौन सा सागर मिल जाएगा? भूमध्य सागर। तो सुएज नहर लाल सागर को किस महासागर से जोड़ती है? तो लाल सागर को जिस महासागर से जोड़ती है वो भूमध्य सागर है। आपसे ऐसा भी पूछ लेगा कि भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने वाली नहर का नाम बताएँ। तो भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने वाली नहर का नाम सुएज नहर, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने वाली नहर का नाम सुएज नहर, ऐसे हो सकता है, ठीक है ना। या सुएज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो सुएज नहर भूमध्य सागर को कहां से जोड़ती है? लाल सागर से जोड़ती है। इस प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछेगा और जिस प्रकार से पूछेगा उसी प्रकार से आप आंसर दे दीजिएगा उसका। चलिए <coughs> क्वेश्चन नंबर सत्रह के बाद आइए क्वेश्चन नंबर अठारह पर। देखिएगा, परियोजनाएं वगैरह या बांध वगैरह आपसे बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं। सुमेलित कीजिए, तुलबुल परियोजना, फरक्का बांध, टिहरी बांध, लद्दाख शहर, ठीक ना। तो तुलबुल परियोजना जो है वो जम्मू कश्मीर राज्य में है और इस तुलबुल परियोजना का संबंध झेलम नदी से, तुलबुल परियोजना झेलम नदी पर है, ठीक ना। अगला देखिएगा, फरक्का बांध गंगा नदी पर है पश्चिम बंगाल राज्य में। टिहरी बांध भागीरथी नदी पर है उत्तराखंड राज्य में। और लद्दाख शहर किस नदी किनारे है? तो लद्दाख शहर सिंधु नदी किनारे। तो देखिएगा, ए का तीसरा, ए का तीसरा, ए का तीसरा इसमें भी मिल रहा है और ए का तीसरा इसमें भी मिल रहा है। चलिएगा, बी, बी का दूसरा, तो बी का दूसरा इसमें भी मिल रहा है, बी का दूसरा इसमें नहीं मिल रहा है, तो संभवतः ये सही होना चाहिए। सी का चौथा, तो सी का चौथा ही मिल गया। डी का पहला, तो डी का पहला ही मिल गया, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। तुलबुल परियोजना झेलम नदी से, फरक्का बांध गंगा नदी से, टिहरी बांध भागीरथी नदी से और लद्दाख शहर किस नदी से? लद्दाख सिंधु नदी से, ठीक ना। यानी लद्दाख जो शहर है वो सिंधु नदी किनारे है। कहां पर है? सिंधु नदी के किनारे। बोलिए भाई, इतनी बात क्लियर है? बस एक एक क्वेश्चन को पकड़ लीजिएगा, सिलेक्शन पक्का है। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, देखिएगा, इस प्रकार की भाषा का भी यूज़ कर सकता है, हालाँकि ऐसी भाषा का यूज़ उसने आज तक नहीं किया भविष्य के लिए। एक नदी जिसका उद्गम भारत में है, यानी इस, ये भारत से जनरेट हो रही है, भारत से इसकी उत्पत्ति हो रही है, ओरिजिनेट इसका भारत देश में है, और यह सिक्किम राज्य से हो, प्रवाहित होते हुए बांग्लादेश में प्रवेश करती उस नदी का नाम बताएँ। तो इनडायरेक्टली पूछ रहा है कि सिक्किम राज्य में एक ऐसी नदी बहती है जो भारत में सिक्किम से उत्पन्न होकर कहाँ चली जाती है, बांग्लादेश में चली जाती है। तो हम सीधा सीधा बता दे रहे हैं इस नदी का नाम तिस्ता नदी है। देखिएगा, दियांग नदी अरुणाचल प्रदेश में बहती है, गलत हो गया। बराक नदी मणिपुर में बहती है, ये भी गलत। और ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में बहती है और सिक्किम में इसका से कोई संबंध नहीं है। तो सही आंसर हो गया, सही आंसर हो गया तिस्ता नदी, ठीक ना। तो इसका सही आंसर तिस्ता, सिक्किम से निकलने वाली तिस्ता नदी बांग्लादेश में जाकर पद्मा, सॉरी जमुना, यानी बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी को जमुना से नाम से जानते हैं, जमुना से जाकर मिल जाती है, ठीक ना। <coughs> आज की सेशन का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 देख लीजिएगा, कह रहा है नदियों का उत्तर से दक्षिण में विस्तार कौन सा सही है। चलिए, दक्षिण भारत की नदियाँ बनाई हैं इसने, हम भी बना लेते हैं। दिख रहा है यहाँ पर आप लोगों को? हाँ। नर्मदा, नर्मदा नदी ऐसी बहती है, ये नर्मदा है। गोदावरी, गोदावरी नदी ऐसी बहती है, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है। गोदावरी के बाद कृष्णा, कृष्णा नदी ऐसी बहती है, और एक कृष्णा हो गई, और कृष्णा के बाद एक और कौन सी है, कृष्णा के बाद कावेरी, तो कावेरी ऐसी बहती है, ठीक है ना। तो ये चार नदियों को तो हमने लिख लिया। अब बची चंबल, तो चंबल नदी ऐसी बहती है, ठीक है ना। चंबल और कौन सी, बस यही नदी है। कह रहा है उत्तर से दक्षिण का सही क्रम, तो सही क्रम, तो अगर ये चंबल है तो चंबल उत्तर, ऊपर वाली दिशा उत्तर और नीचे वाली दिशा दक्षिण, तो चंबल, नर्मदा, गोदावरी, कावेरी, ये भी हो सकता है। नर्मदा, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये भी हो सकता है। कावेरी, नर्मदा नहीं, कावेरी, कावेरी दक्षिण में, नर्मदा ये नहीं हो सकता है। कावेरी, नर्मदा, गोदावरी, चंबल, तो सबसे पहले कावेरी, कावेरी सबसे दक्षिण में, तो ये, ये भी नहीं हो सकता। तो ये दो तो नहीं हो सकते, इन्हीं में से कोई एक होगा, एक नहीं बल्कि दोनों होंगे। ये भी क्रम सही है कि चंबल, चंबल के दक्षिण में नर्मदा, नर्मदा के दक्षिण में गोदावरी और गोदावरी के दक्षिण में कावेरी, ये भी सही है। और यह भी सही है नर्मदा, नर्मदा के दक्षिण में गोदावरी, गोदावरी के दक्षिण में कृष्णा और कृष्णा के दक्षिण में कावेरी, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लेता है। तो इसमें देखा जाए तो दोनों ऑप्शन सही है, तो दोनों को सही मान लीजिएगा। ये मैंने जानबूझ के ऐसा क्वेश्चन डाला था ताकि आपको हम समझा सकें कि उत्तर से दक्षिण क्या होता है और दक्षिण से उत्तर क्या होता है। अब मान लीजिएगा इसी में अगर वो उत्तर से दक्षिण की जगह दक्षिण से उत्तर पूछ लेगा तो उल्टा हो जाता। इस वाले में कावेरी, कावेरी के ऊपर कृष्णा, फिर गोदावरी, फिर नर्मदा, और इस वाले में, इस वाले में कावेरी, कावेरी के बाद गोदावरी, नर्मदा और चंबल, ठीक है ना। चलिए, तो आज की महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला आपकी यहीं समाप्त हुई। जूनियर असिस्टेंट परीक्षा में सफलता पाने के लिए हमारी टीम के द्वारा एक बैच चलाया जा रहा है, एक बैच, एक बैच संचालित किया जा रहा है। जो भी लोग इस परीक्षा को पास करना चाहते हैं, हमारे ऊपर विश्वास है, तो आइए और हमसे जुड़िए। और आपकी क्लासें प्रारंभ हो गई हैं, उन क्लासों में जल्दी से एडमिशन ले लीजिएगा और स्टार्ट कर दीजिएगा। जो लोग भी <coughs> इन क्लासों में एक प्रकार का क्रैश कोर्स है, एक प्रकार का क्रैश कोर्स हम लोग क्वेश्चन जानना कराएंगे, आपको क्वेश्चन जानना कराएंगे। तो इस बैच में एडमिशन लेने के लिए हमारे संस्थान की ओर से एक नंबर जारी किया गया है, eight one one two three, eight one one two three seven eight five seven eight five, ठीक है ना। चलिए थोड़ा इसको यहां लिखते हैं, नंबर यहां लिख दे रहा हूं मैं, eight one one two three, eight one one two three seven eight five seven eight five double seven. इस नंबर पर आपको J A junior assistant entry लिखकर Whatsapp के माध्यम से, बात याद रखनी है, Whatsapp के माध्यम से आपको ये मैसेज भेज देना है। हमारी टीम, हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी और बैच में एडमिशन लेने की क्या प्रक्रिया है, कैसे बैच संचालित हो रहा है, ये पूरी की पूरी जानकारी आपको दे दी जाएगी, प्रोवाइड कर दी जाएगी। एक बार फिर से नंबर ट्राई कर रहे हैं और यकीन कीजिएगा, आइए यकीन कीजिएगा और अच्छे से पढ़िएगा और अंतिम रूप से चयनित हो जाइएगा। नंबर है eight one one two three seven eight five double seven. इस नंबर पर Whatsapp के माध्यम से जे ए एंट्री लिखकर आपको Whatsapp कर देना है। जो भी एडमिशन की प्रक्रिया है वो आपको समझा दी जाएगी।